Bangladesh की india out campaign के अगेंस्ट इंडिया ने एक काउंटर नैरेटिव बिल्ड करना शुरू किया हुआ है और जो एक पुराना उनका पैटर्न रहा है इंडियन मीडिया का कि वो किसी लेस फेमिलियर बंदे को या किसी लेस फेमिलियर पार्टी को उठाते हैं और उनके स्टेटमेंट्स को वो सारे इंडियन मीडिया के अंदर फैला देते हैं और उसके बलबूते पे एक फेक नैरेटिव क्रिएट करने की कोशिश करते हैं जिसका कोई सर पैर नहीं होता। मिसाल के तौर पर bangladesh की india out campaign के अगेंस्ट पिछले दिनों इन्होंने एक ऐसी तंजीम के सरबराह को न्यू दिल्ली बुलाया जिसको ज़्यादातर लोग जानते भी नहीं है उस पार्टी को bangladesh के अंदर, लेकिन इन्होंने उसको बुलाया और उनके ज़रिए एक स्टेटमेंट दिलवाया और उस स्टेटमेंट को तकरीबन सारे इंडियन मीडिया के अंदर छाप के ये इम्प्रेशन देने की कोशिश की गई कि india out campaign bangladesh के अंदर फ्लॉप हो गई है। अच्छा, अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर इस तरह की कैंपेन्स का फ़ायदा क्या होता है फिर, जब ग्राउंड पे सिचुएशन डिफरेंट हो और मीडिया में डिफरेंट चीज़ लगाई जा रही है तो इससे फ़ायदा क्या होता है? इससे फ़ायदा ये होता है कि लोग डीमोटिवेट होते हैं, डीमोरलाइज होते हैं। इस कैंपेन को फॉर एग्जांपल जो bangladesh के अंदर चल रही है, जो लोग इसके समर्थक हैं, अगर वो ये पढ़ेंगे कि बायकॉट कैंपेन में फ्लॉप हो गई है, फेल हो गई है, तो वो डीमोरलाइज होंगे, उनके जो इरादे हैं वो कमज़ोर होंगे। तो ये असल में इस तरह के जो प्रोपेगेंडा होते हैं ना, उनका बुनियादी मकसद डीमोरलाइज करना होता है। लेकिन बहरहाल ग्राउंड रियलिटी ये है कि बायकॉट इंडिया कैंपेन जो है वो बिल्कुल भी फ्लॉप नहीं हो रही, बल्कि आलमी सतह पर माना जा रहा है कि ये जो कैंपेन है सक्सेसफुल हो रही है और दिन ब दिन इसमें तेज़ी आ रही है। आलमी सतह पर इसको रिपोर्ट किया जा रहा है। निकाय एशिया में पिछले दिनों रिपोर्ट हुआ इस कैंपेन के हवाले से, जो कि जापान का सबसे बड़ा इंग्लिश न्यूज़ आउटलेट है, उसमें से एक ये भी है निकाय एशिया, इसके अंदर रिपोर्ट हुआ, अल जजीरा के अंदर रिपोर्ट हुआ। और उसके बाद आज ये हुआ है कि वॉइस ऑफ अमेरिका, जो कि अमेरिका का यूँ समझिए कि सरकारी न्यूज़ आउटलेट है, जैसे बीबीसी है बरतानिया के अंदर, ग्लोबल टाइम्स है चाइना के अंदर, तो अमेरिका के अंदर वॉइस ऑफ अमेरिका है। इसकी फंडिंग कांग्रेस से आ रही होती है, 260 मिलियन डॉलर से ज़्यादा का इसका बजट होता है, दुनिया भर में इसकी प्रेजेंस है। इन्होंने आज बड़ा डिटेल में bangladesh की इस कैंपेन के हवाले से एक आर्टिकल लगाया है और इसमें उन्होंने हकायक को बयान किया है। वो कह रहे हैं कि ये जो कैंपेन है इसके अंदर मोमेंटम आ रहा है। वॉइस ऑफ अमेरिका कहता है कि india out campaign gains traction in Bangladesh, और कौन-कौन सी चीज़ें ऐसी हैं जिनकी वजह से इस कैंपेन के अंदर लोग शामिल हो रहे हैं, bangladesh के लोग। इस हवाले से वो कहते हैं कि more broadly the boycott campaign has provided a focus for deep seated resentment of India and Bangladesh driven by border and water grievances and by a sense that India's Hindu nationalist ruling party looks down on its Muslim neighbors. मेरे जो पुराने viewers हैं वो जानते हैं कि यही तीन बुनियादी मसले हैं जिन पे मैं भी यहाँ पर बात करता रहा हूँ काफ़ी अरसे से लेके। तो अगर ये तीन मसले इंडिया हल करता है तो anti India sentiments dramatically reduce होते हुए आपको नज़र आएंगे। एक मसला तो ये पानी का है, वाटर शेयरिंग के मुआहदे अगर वो कर लेते हैं bangladesh के साथ दरियाओं के वाटर शेयरिंग के, तो उनके लिए काफ़ी अच्छा होगा। दूसरा ये जो बॉर्डर किलिंग के वाक़यात हैं जिस पे इंडिया कभी भी सीरियस नहीं हुआ इसको रोकने के हवाले से। और तीसरा ये जो आरएसएस और बीजेपी के हार्ड लाइनर्स वहाँ पर आ गए हैं और अखंड भारत और इस तरह की जो बातें कर रहे होते हैं, अगर ये तीनों मसले हल हो जाते हैं तो anti India sentiments काफ़ी हद तक रिड्यूस भी हो सकते हैं bangladesh में। तो वॉइस ऑफ अमेरिका ने भी कहा है कि ये जो तीन मसाइल हैं इस वजह से लोगों के अंदर एक काफ़ी बेचैनी पाई जाती है bangladesh के अंदर। और वो कहते हैं कि the campaign labelled India out is mainly being driven on social media and hashtag India out, boycott India and boycott Indian products have been trending on Facebook for the past few weeks. अच्छा, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की ज़रूरत भी नहीं है, प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की ज़रूरत ही नहीं है इसकी, क्योंकि bangladesh की जो अक्सर आबादी है वो नौजवानों पे मुश्तमिल है और वो सोशल मीडिया यूज़ करते हैं। तो इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया की अगर इतनी ज़्यादा इफेक्टिवनेस होती तो पाकिस्तान आपके सामने है। पाकिस्तान के अंदर हालिया जो इलेक्शंस हुए हैं उसके अंदर आप देख लीजिए कि एक ऐसी पार्टी जिसका टीवी पे नाम लेना ही मतलब अलाउड नहीं था, इमरान खान का नाम लेना अलाउड नहीं था टीवी पे, उसकी तस्वीर दिखाना अलाउड नहीं थी टीवी पे, अखबार के अंदर भी उसका नाम अलाउड नहीं था, सिर्फ सोशल मीडिया पे थे ये लोग। और इलेक्शंस का रिजल्ट आप देखिए क्या आया है। इसका मतलब है सोशल मीडिया ही फ्यूचर है। सबसे ज़्यादा इफेक्टिव कैंपेन ही आज के दौर में सोशल मीडिया पे रन की जा सकती है और boycott India campaign bangladesh के अंदर सोशल मीडिया पे मौजूद है। वहाँ के जो नौजवान हैं वो इसको रन कर रहे हैं। और उसके बाद उन्होंने ये तस्वीर लगाई है, ये ज़रा गौर से देखिए, इसके नीचे उन्होंने रिपोर्ट किया है कि हैवी discounts ऑफर किए जा रहे हैं Indian products की जानिब से, लेकिन कोई ले नहीं रहा bangladesh के अंदर। कहते हैं कि Indian cookies are seen at a Shwapno super store in Comilla, Bangladesh, February 20, 2024. Many Indian products have been sold at heavily discounted prices in recent weeks in Bangladesh since the India Out campaign was launched. लोग ले ही नहीं रहे। Indian जो businesses हैं वहाँ पर बहुत सारे ऐसे हैं जिनको एग्जिस्टेंशियल थ्रेट वहाँ पर लाहक हो गया है, लोग नहीं ले रहे तो क्या करें, कैसे बिजनेस चलेंगे। अब ये कितना अरसा खींचेंगे हैवी discounts को, ये भी एक सोचने की बात है, क्योंकि इतना जल्दी तो ये कैंपेन ख़त्म होने वाली है नहीं, ये तो लॉन्ग टर्म की कैंपेन है ना एक तरह से। वहाँ मालदीव के अंदर जो india out campaign चली वो कई साल तक चली थी, उसके बाद उसने वहाँ पर पॉलिटिकल सर्कल्स में अपना असर दिखाया था और गवर्नमेंट वहाँ पर दूसरी आ गई जो कि india out campaign वाली गवर्नमेंट थी। तो यहाँ पर भी ये कैंपेन लंबा चलेगी। अच्छा, वॉइस ऑफ अमेरिका ने इसमें pinaki bhattacharya से भी बाय द वे बात की और उन्होंने उनसे भी पूछा कि pinaki bhattacharya का नाम सबसे ज़्यादा इस कैंपेन के प्रमोशन के हवाले से आपको सुनने में मिलेगा। तो pinaki bhattacharya ने कहा कि देखिए, हमारे मुल्क के अंदर इलेक्शंस हुए, सारी दुनिया चाह रही थी कि हमारे मुल्क में फ्री एंड फेयर इलेक्शंस हों, लेकिन इंडिया ने वहाँ पर टांग अड़ाई बीच में और उन्होंने कहा कि नहीं, फ्री एंड फेयर नहीं, हम जो चाहते हैं ना वैसे इलेक्शंस हों। तो इस वजह से वो कह रहे हैं pinaki bhattacharya इनको कि ये जो कैंपेन है इसमें लोग इस वजह से भी आ रहे हैं क्योंकि वो तपे हुए हैं, बहुत तंग है इस इंटरफेरेंस के अगेंस्ट। लेकिन इन्होंने bangladesh की होम मिनिस्ट्री से भी कांटेक्ट किया वॉइस ऑफ अमेरिका ने, और bangladesh की जो होम मिनिस्ट्री है उन्होंने कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया। ये इंटरेस्टिंग बात है, उन्होंने रिस्पॉन्स नहीं दिया इस पर। अलबत्ता इंडिया के जो रूलिंग पार्टी है बीजेपी, उनके ऑफिशियल्स ने ज़रूर इनको रिस्पॉन्स दिया है और बड़ा कंफ्यूज्ड किस्म का रिस्पॉन्स दिया है। कंफ्यूज क्यों कह रहा हूँ मैं? क्योंकि अगर आप उनके अल्फाज देखेंगे ना, आप खुद ही, आपको भी लगेगा कि वो कंफ्यूज्ड हैं। वो कहते हैं, but Alok Watts, a senior leader in India's ruling Bharatiya Janata Party, said the accusation that New Delhi interferes in the internal politics of Bangladesh is not true at all. यहाँ पे वो कह रहे हैं कि ये गलत एक्यूजेशंस हैं कि हम इंटरफेयर करते हैं, लेकिन अगले ही सेंटेंस में आप देखिए वो क्या कह रहे हैं। कहते हैं however India morally support Sheikh Hasina. एक सेंटेंस में कह रहे हैं कि हम इंटरफेयर नहीं करते, दूसरे सेंटेंस में कह रहे हैं कि शेख हसीना को सपोर्ट करते हैं मोरली। तो इंटरफेरेंस ही हुई ना, एक पार्टी को क्यों सपोर्ट कर रहे होते हैं आप? मतलब आप सबको करिए, सब आपके लिए इक्वल होनी चाहिए, क्योंकि आप इंडिया और bangladesh तो स्टेट टू स्टेट लेवल के ताल्लुकात होने चाहिए ना, पार्टी टू स्टेट लेवल के तो ताल्लुकात नहीं होते। तो इंटरफेरेंस यही तो होती है असल में, लोग यही तो कह रहे हैं कि ये इंटरफेरेंस है कि आप एक मखसूस जमात को सपोर्ट कर रहे हैं। तो कंफ्यूज्ड किस्म का नैरेटिव इंडिया के अंदर से आ, हमें देखने को मिल रहा है। लग यूँ रहा है कि they don't have any answer to this India out campaign. Bangladesh के अंदर भी वो फेल हो गए थे। जो अवामी तहरीकें होती है ना, पब्लिक के ख़ुद की जो स्टार्ट की हुई तहरीकें होती हैं, उनको कंट्रोल करने का सबसे इफेक्टिव तरीका आज के दौर में इंटरनेट और सोशल मीडिया की बंदिश है। अगर ये दोनों चीज़ें लंबे अरसे तक बंद कर दी जाएँ तो फिर कुछ इस पे असर पड़ सकता है, क्योंकि पैगाम का जो फैलाव है वो आप फिर डिस्टर्ब कर देंगे। लेकिन ये काम फिर इतना आसान है नहीं, इंटरनेट बंद करना या सोशल मीडिया, क्योंकि आजकल आप देखिए सोशल मीडिया अगर बंद किया भी जाता है तो नौजवानों को वीपीएन का पता है कि वीपीएन लगा के कैसे ट्विटर चलाया जाता है या फेसबुक चलाया जाता है। तो इंटरनेट बंद करना ही बेसिकली इसका इफेक्टिव सॉल्यूशन है। लेकिन इंटरनेट बंद करने से सारे मुल्क का वो जो बैंकिंग सिस्टम है और सारा वो जो बिजली का निज़ाम है वो भी बंद हो जाता है। तो इतना आसान होता नहीं है सोशल मीडिया के ज़रिए जो कैंपेन्स चलती हैं उनको कंट्रोल करना।